हेलो बच्चों, चलो बच्चों देखते हैं हमारा आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है हमारा capacitance, ठीक है। सो व्हाट इज capacitance? सबसे पहले हम ये चीज़ जानते हैं कि capacitance होता क्या है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। देखिए, capacitance आपका पहली यूनिट का लास्ट पार्ट है, ठीक है। बोर्ड्स के अंदर capacitance से मोस्टली न्यूमेरिकल्स क्वेश्चन आते हैं। मैंने आप लोगों को बता रखे हैं ना, तीन तरह के क्वेश्चंस होते हैं, थ्योरेटिकल डेरिवेशंस, कंसेप्चुअल क्वेश्चंस जिसके अंदर ए बी सी डी लेट करके करा जाता है, या फिर डायरेक्ट आपका न्यूमेरिकल विथ नंबर्स। ओके, तो capacitance एक ऐसा टॉपिक है जिससे आपके ज़्यादातर न्यूमेरिकल क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। इसकी वेटेज बहुत ज़्यादा होती है और नॉर्मली इस क्वेश्चन में बच्चे अपने मार्क्स भी बहुत ज़्यादा लूज़ करते हैं। सो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसे बहुत ध्यान से पढ़ना ज़रूरी हो जाता है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो बच्चों, बेसिकली capacitance होता क्या है? Capacitance एक एबिलिटी है किसको स्टोर करने की, इलेक्ट्रिक चार्ज को स्टोर करने की। और एक्चुअली इलेक्ट्रिक चार्ज भी नहीं बोलना चाहिए, इलेक्ट्रिक चार्ज की फॉर्म में वो एक्चुअली इलेक्ट्रिकल energy को स्टोर कर रहा होता है। किसको स्टोर कर रहा होता है? इलेक्ट्रिकल energy को। ये काम करने के लिए कौन सा डिवाइस यूज करते हैं हम? Capacitor. मतलब capacitor वो डिवाइस है जो कि energy को स्टोर करता है। तो capacitance हमेशा किसकी होगी? Capacitor की होगी, ठीक है। अच्छा, उसका दूसरा नाम क्या होता है? उसका दूसरा नाम होता है condenser. Now the question is कि भैया capacitor का यूज क्या होता है, इसे हम यूज ही क्यों करते हैं? तो देखो बच्चों, capacitor कभी भी हम लाइट बल्ब के अंदर तो यूज नहीं करते। चलो capacitor वर्ड तो ज़्यादा बच्चों ने नहीं सुना होगा, कंडेंसर वर्ड सुना है? कंडेंसर वर्ड कहाँ सुना जाता है? फैंस वगैरह में। बेसिकली इस डिवाइस का यूज़ कहाँ पे होता है? कोई भी ऐसा अप्लायंसेस जिसके अंदर हमें हाई वोल्टेज ऑफ करंट की ज़रूरत हो, जहाँ पे हाई अमाउंट ऑफ करंट की ज़रूरत हो, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपका फैंस हो गए, ठीक है, आपके कैमराज हो गए, आप अपने जब कभी का आपने अपना चार्जर वगैरह तोड़ के देखा हो, जिसने तोड़ा हो अगर, तो उसके अंदर भी capacitor लगे होते हैं, ठीक है। अब कैमरे के अंदर तो फ्लैश वगैरह के लिए सिंपली ज़रूरत पड़ती है, जबकि फ़ैन एक ऐसा डिवाइस है, फ़ैन भी एक डिवाइस है, ठीक है, इलेक्ट्रिकल डिवाइस। इसको अपनी स्टार्ट, जब ये स्टार्ट होता है उसके लिए भी इसे capacitor की ज़रूरत पड़ती है। उसके अलावा कंटिन्यूसली रन होने के लिए भी आपको capacitor की ज़रूरत पड़ती है। आप इसे कंडेंसर बोलते हैं बेसिकली जब हम फ़ैन के अंदर यूज़ करते हैं तो। तो समटाइम्स जब पंखा बहुत स्लो हो जाता है या फिर उसकी वर्किंग प्रॉपरली नहीं हो रही होती, तो आप क्या करते हैं, कंडेंसर थोड़ा हाई वोल्टेज का लगा देते हैं, ठीक है। वैसे वोल्टेज नहीं बोलना चाहिए, हाई फैराडे, इसकी यूनिट हम आगे जाके पढ़ेंगे, ठीक है, कि इसके हम फैराडे में नापते तो उसको हाई हायर फैराडे का यूज़ करने लगते हैं। समझ आया?
चलिए जरा जानते हैं कि ये कैसे करता है या फिर ये होता क्या है, पेपर में इसके क्वेश्चंस कैसे आते हैं। बच्चों जरा Capacitance की अगर हम लोग डेफिनेशन देखें तो it is basically defined as the charge required to increase the potential of a conductor. ठीक है, कि आपको कितना चार्ज, जितना ज़्यादा आप चार्ज उसको देते जाओगे उतना ज़्यादा आपका पोटेंशियल जो होगा कंडक्टर का इंक्रीज होता चला जाएगा। जितना मैंने चार्ज सप्लाई किया उतना मेरा कंडक्टर का पोटेंशियल हाई होता चला गया। समझ आ गया? देखो बेसिकली capacitor क्या होता है, ये एक तरह की मेटल प्लेट होती है जिसके अंदर हम excessive amount of charge store करते रहते हैं। ठीक है, और जब वो चार्ज स्टोर हो जाता है तो हम उसका यूज किसी दूसरी वर्किंग के लिए कर लेते हैं। समझ आया? चलो तो भैया ये जो ऊपर की डेफिनेशन लिखी हुई है इससे एक बात तो क्लियर हो गई, क्या चीज़, कि जो मेरा चार्ज है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, वोल्टेज के। इसी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के साइन को हटाने के लिए हम एक कांस्टेंट का यूज करते हैं जो कि हमारा सी होता है, और ये सी जो होता है यही Capacitance को डिनोट कर रहा होता है। ठीक है बच्चों, समझ आया? कंपेयर करने के लिए ऐसे कर सकते हो, टेंथ में फॉर्मूला पढ़ा था V equals to I R, बिल्कुल ऐसे ही पढ़ते थे ना। वहां पहले क्या होता था, V is directly proportional to I, I क्या होता है, करंट, तो वही करंट की जगह यहाँ पे चार्ज है। ठीक है, फॉर्मूला क्या बन गया, Q equals to C V। सिर्फ कंपेयर करना है, ये होता नहीं है, ये हम लोग नेक्स्ट चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे वैसे। ठीक है, इसी मैंने आपको एक हिंट देने के लिए बताया था। तो Q equals to C V आपका फॉर्मूला हो गया Capacitance का। ठीक है, यहां से हमें क्या मिला, C equals to Q upon V। Okay, फिर आती है इसकी SI unit. SI unit इसकी क्या होती है, फैराडे। फैराडे हो गई इसकी SI unit, या फिर मैं इसे लिख भी तो सकता हूँ कूलम्ब पर वोल्ट, है ना, लिख सकता हूँ ना Capacitance की यूनिट कूलम्ब पर वोल्ट। तो दूसरी यूनिट क्या हो गई, कूलम्ब पर वोल्ट। अब भैया किसी का मन कर रहा है चलो इसके डायमेंशन चेक कर लिए जाएं, तो डायमेंशंस कैसे करेंगे, कूलम्ब पर वोल्ट है ना, सी वोल्ट क्या होता है, वोल्टेज का भी तो फॉर्मूला होता है ना, जूल पर कूलम, उसको भी लिख दिया मैंने। ये सी ऊपर चला गया तो कूलम स्क्वायर पर जूल हो गया, है ना, सी का स्क्वायर अपॉन में जूल। सी किसको शो कर रहा है, बस ये याद रखना, सी यहाँ पे कूलम्ब है, कूलम्ब चार्ज को शो कर रहा होता है, और चार्ज क्या होता है, करंट इनटू टाइम, इसलिए करंट इनटू टाइम हो गया। करंट की यूनिट एम्पियर होती है, ए इंटू टी का स्क्वायर अपॉन में जूल, जूल क्या होता है, वर्क, तो वर्क के लिए क्या हो गया, M L two T minus two. ठीक है, देख लीजिए ए का स्क्वायर टी का स्क्वायर अपॉन में M L two T minus two, तो ये क्या निकला, M L minus one T minus one T की पावर फोर ए स्क्वायर। बन गया भैया पूरा का पूरा Capacitance. लेकिन इसमें से पेपर में कुछ भी नहीं आना, तो पेपर में क्या आएगा, पेपर में आएंगे इससे ऊपर रिलेटेड न्यूमेरिकल्स। चलो उनको ज़रा देखते हैं, ठीक है, उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे। चलो बच्चों, क्वेश्चन नंबर वन दिख रहा है सभी को।
यहाँ पे क्या बोला गया है कि भैया मेरे पास वन इंटू टेन की पावर ट्वेल्व इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हैं, ठीक है, जो कि from one conductor to another उन्हें ट्रांसफ़र किया जा रहा है, ठीक है। उससे जो मेरा पोटेंशियल डेवलप हो रहा है वो कितना हो रहा है, टेन वोल्ट का पोटेंशियल डेवलप हो जाता है बिटवीन द कंडक्टर्स। अब मैंने जैसा बोला था ना, capacitor दो मेटल प्लेट होती है, अभी आगे पढ़ने वाले हैं इसलिए मैंने उसे वहाँ पे नहीं बताया। Parallel plate capacitor के अंदर मैं सब सही से बताऊंगा, टाइप्स ऑफ द capacitor भी बताऊंगा, ठीक है। चलो तो भैया बेसिकली हमें यहाँ देखा दिया क्या गया है, हाँ बच्चों यहाँ देखो गिवन क्या है, यहाँ पे हमें गिवन है इलेक्ट्रॉन्स, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो कि है वन इन टेन की पावर ट्वेल्व इलेक्ट्रॉन्स। यहाँ से मुझे चार्ज टर्म मिल सकता है Q equals to N E, मैंने अपनी इलेक्ट्रिक फील्ड वाली वीडियो में बताया नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, टेन की पावर ट्वेल्व। एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है, one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम। तो ये तो हो गया मेरा टोटल चार्ज। अगली चीज़ देखो, वोल्टेज कितनी दे रखी है, वोल्टेज दे रखी है मुझे टेन वोल्ट। दो टर्म मिल गए। फॉर्मूला कौन सा यूज करोगे, capacitance निकालना है ना, तो फॉर्मूला क्या हो गया, C equals to Q upon V। Put कर दो वैल्यू, टेन की पावर ट्वेल्व इंटू में वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन अपॉन में टेन। कैंसिल आउट हुआ, टेन की पावर इलेवन बनी, यहाँ पे ये कैंसिल आउट हुआ तो क्या आया आपका answer, C equals to one point six ten की पावर माइनस एट कूलम, नहीं क्या होगा, कूलम पर वोल्ट, और यू कैन यूज फैराडे, दोनों में से कोई सी भी यूनिट यूज कर सकते हो आप अपनी, ठीक है। ये क्वेश्चन आप लोगों का हो गया। इतना इजी क्वेश्चन पेपर के अंदर जनरली नहीं आता, ये आप लोगों को मैंने फॉर्मूला समझाने के लिए किया था। तो ज़रा थोड़ा टफ क्वेश्चन देखते हैं कि पेपर के अंदर किस लेवल तक का क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। हाँ बच्चों, तो ये है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। अब ये क्वेश्चन सीरियसली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके प्रीवियस ईयर में भी आ रखा है ये क्वेश्चन आपका, मेरे ख्याल से 2013 में आया था, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका 2013 में आ चुका है पहले। चलो अब इस क्वेश्चन को करना शुरू करते हैं। बोला गया है कि भैया मेरे पास एक capacitor है जिसकी capacitance मुझे नहीं पता, ठीक है, और उसमें जो बैटरी लगी है वो वी वोल्ट्स की है, मतलब capacitance भी नहीं पता, वोल्टेज भी नहीं पता, वी दिया है केवल। अब बोला गया है कि उसके अंदर जो चार्ज स्टोर है वो कितना है, 360 माइक्रोकूलम का। अब मैं अपने पोटेंशियल को और कम कर दूंगा, जितना भी पहले था उसे 120 और कम कर दिया मैंने, तो मेरा चार्ज कितना बन गया, 120 माइक्रोकूलम का। अब बताओ V की वैल्यू और C की वैल्यू करना शुरू करें। चलो बच्चों ज़रा ध्यान से देखो, बोला गया है कि मेरे पास Capacitance नहीं पता मुझे, तो मैं इस Capacitance को तो सी मान लेता हूँ, ठीक है। अब ज़रा यहाँ देखो, जब मेरी वोल्टेज V थी तो मेरा 360 माइक्रोकुलम था चार्ज। अब ये 120 से रिड्यूस हो चुका है, potential is reduced by 120 volts. अच्छा बच्चों, यहाँ पे भी ना दो चीज़ें होती हैं, रिड्यूस्ड बाय 120 वोल्ट्स या रिड्यूस्ड टू 120 वोल्ट्स। अगर 2 होता ना तो यहाँ मैं सीधा V equals to 120 लिख देता, लेकिन बाय है मतलब जो भी वैल्यू होगी उसमें से 120 कम करना है। समझ आ गया बच्चों? इंग्लिश थोड़ी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, ठीक है, तो जिसकी कमज़ोर हो वो ऐसे वर्ड्स के ऊपर ध्यान देना, ओके। तो मेरा चार्ज कितना हो गया, 120 माइक्रोकुलम। समझ आ गया? अब ज़रा फॉर्मूला देखो, सी तो दोनों जगह कांस्टेंट बना रहा, फॉर्मूला यूज करूंगा मैं अपना Q equals to C V वाला, ओके। तो मान लो ये मेरी पहली कंडीशन है, ये मेरी सेकंड कंडीशन है। पहली कंडीशन के लिए मैं ले लेता हूँ Q one equals to C one V one और दूसरे के लिए Q two equals to C two V two, okay. इन्हें आपस में डिवाइड करें, चलो डिवाइड करते हैं। Q one upon Q two, अब भैया सी तो दोनों जगह सेम ही है, सी वन और सी टू, और ये है वी वन वी टू, ठीक है। चलो इनकी वैल्यू पुट करो, क्यू वन कितना है 360 और क्यू टू कितना है 120। मैं माइक्रो क्लब नहीं लगा रहा क्योंकि सेम है तो वो डिवाइड ही हो जाएगा। इधर वी वन को मैं बीस, वी वन जो है वो मेरा क्या है वी, और वी टू क्या है मेरा V minus one twenty, okay. Solve करें अब इसे, कटा तो आया 3, इसे उस साइड मल्टीप्लाई में भेजा तो 3 माइनस वन ट्वेंटी को 3 से किया तो आया three sixty is equals to V. इसको इधर, इसको दूसरी side, three V minus V is equals to three sixty, two V equals to three sixty. आपकी ये वैल्यू भी कटी तो आपकी वी की वैल्यू कितनी आ गई, आपकी वी की वैल्यू आई 180 वोल्ट्स, ठीक है। आपको हमारी वोल्टेज मिल चुकी है, वी की वैल्यू मिल चुकी है, एक्चुअली वोल्टेज नहीं मिल चुकी, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, सी निकालना है, Capacitance. तो भैया अब तो कोई से भी एक कंडीशन उठा लो, मान लो मैं पहली वाली ले लेता हूँ, तो पहली वाली क्या है, Q one equal to C V one. Q one कितना है 360, और ऐसे में वी की वैल्यू किस, वी वन की वैल्यू कितनी थी, वी थी, जो मैंने निकाल रखी है तीन एक सौ अस्सी, पुट कर दो। सी की वैल्यू कितनी निकल गई, सी की वैल्यू निकल गई 2। यूनिट क्या होगी, यूनिट सोचो भैया, ये माइक्रो कुलम में था ना, उस साइड वोल्टेज गई तो अब ये क्या बनी, माइक्रो फेराडे। समझ आ गया क्या बनी, माइक्रो फेराडे, ओके। तो मेरा वी भी निकल गया, सी भी निकल गया, वी और सी तो पता चल गया, लेकिन क्वेश्चन का एक और पार्ट था। इस पार्ट में बोला गया कि बच्चों अगर मैं इसी पोटेंशियल को इंक्रीज कर दूं बाय 120 तब क्या होगा, तब आपका जो है कितना चार्ज स्टोर होगा। चलो भाई क्या करना है, अभी मेरा कितना निकला है वी, 180, ठीक है, सेकंड पार्ट में इसके अंदर 120 और इंक्रीज कर दिया गया, तो अब इंक्रीज होने के बाद 180 प्लस 120 300 वोल्ट हो गया। पता क्या लगाना है, चार्ज का, Q equals to C V। C कितना है, दो माइक्रोफैराडे। अब माइक्रोफैराडे को अगर मैं यहाँ पे चाहूँ तो टेन की पावर माइनस सिक्स लगा देता हूँ फैराडे बनाने के लिए। वोल्टेज कितनी है, 300 वोल्ट। अब मैंने ये लगाया ज़रूर, लेकिन मैं इसका यूज़ नहीं करने वाला। क्यों नहीं करने वाला, देखो चलो कर लेते हैं। मैं वैसे यहाँ पे पीछे माइक्रोकुलम लिखता, ठीक है, इसलिए मैं इसका यूज़ नहीं करता। अगर इसका यूज़ नहीं करता तो क्या करता, पीछे माइक्रोकुलम लिख देता। लेकिन अब मैंने कर लिया है तो अब मेरी यूनिट कुलम में आ चुकी है। किसमें आ चुकी है, कुलम में। तो मेरा फाइनल आंसर कुलम के अंदर निकल के आएगा। देखते हैं क्या आएगा। दो तीन छः, टेन की पावर माइनस सिक्स को इससे किया तो टेन की power minus four coulomb, six into ten की पावर माइनस फोर कुलम, ये हो गया आपका आंसर। अगर माइक्रोकुलम में ही रखते तो, माइक्रोकुलम में रखते ये चीज़ नहीं लगाते तो 300 को 2 से करते 600 आता, तो 600 माइक्रोकुलम मेरा आंसर होता। ये दोनों ही आंसर सही है बिल्कुल, ठीक है, गलत नहीं है कोई सा भी। चलो क्वेश्चन समझ आ गया, अच्छा क्वेश्चन था, सब लोग इसे बहुत ध्यान से करना, ठीक है। अब हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं और इसका नेक्स्ट फॉर्मूला सीखते हैं, ठीक है, जो कि है एक स्फेरिकल कंडक्टर के लिए capacitance कितनी होगी। चलो बच्चों अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़े। तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो है एक आइसोलेटेड स्फेरिकल कंडक्टर की बात करता है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है, जितना वो पिछला वाला क्वेश्चन था उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस इसकी नहीं होती, बट हाँ ये हमारे दो डाउट्स को क्लियर करता है। पहला कि हम capacitance की इतनी छोटी यूनिट ही क्यों यूज़ करते हैं, लगभग माइक्रोफैराडे, पिकोफैराडे, नैनोफैराडे ये क्यों यूज़ किया जाता है, पहला तो हम उसके बारे में जानते हैं, ठीक है। और समटाइम्स इससे कंसेप्चुअल क्वेश्चंस उठा लिए जाते हैं, ठीक है, तो थोड़ा सा ध्यान देने वाला टॉपिक है ये। चलिए देखते हैं इसमें करना क्या है। आप बेसिकली एक स्फेरिकल कंडक्टर ले रहे हो जिसका रेडियस आपका आर है, ठीक है, और उसके ऊपर आपने चार्ज कितना डाला है, क्यू चार्ज आपने उसमें इंसर्ट कर रखा है। अब भैया कंडक्टर है तो मुझे बताने की तो ज़रूरत है नहीं कि कंडक्टर पर सारा का सारा चार्ज हमेशा सिर्फ कहाँ पे होता है, सरफेस पे मौजूद होता है। रीज़न पता है ना इसका, सरफेस पे ही क्यों होता है, क्यों होता है सरफेस पे चार्ज सारा? क्योंकि हमेशा जो चार्ज होता है वो एक दूसरे से एक दूसरे को रिपेल करता है and to maintain a particular distance from each other, ठीक है, ताकि रिपल्शन के बाद वो एक पर्टिकुलर डिस्टेंस मेंटेन कर पाए अपना, ठीक है, इसलिए वो हमेशा सरफेस पे जाता है। एक दूसरे से सबसे ज़्यादा दूरी सरफेस पे ही होगी ना उसकी, इसलिए। समझ आ गया? चलिए ये बात तो मैंने अपनी पहले वाली वीडियोस में ही बता रखी थी, जो नहीं बताया वो सीखते हैं। यहाँ पे जो पोटेंशियल होगा इसका, वो क्या होगा? इसका पोटेंशियल क्या होगा? One by four pi epsilon naught Q over R. लेकिन ये कैसे हुआ? सारा सरफेस पे चार्ज है कैसे? तो भैया हमने क्या किया, हमने जितना भी चार्ज सरफेस पे था मान लिया कि वो सेंटर पे कंसंट्रेटेड है। सारा का सारा चार्ज जो सरफेस पे है बेसिकली, ठीक है, कंडक्टर के सरफेस पे मौजूद है, हमने क्या माना कि वो कहाँ कंसंट्रेटेड है? सेंटर के ऊपर। देखो मैंने इसलिए मेंशन भी किया ये लाइन, ओके, ये अजम्पशन है इस डेरिवेशन का, इसको बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। चलो भाई ये मैंने अज्यूम कर लिया तो हमें पोटेंशियल पता चल गया कि V equals to क्या होगा, one by four pi epsilon naught Q over R. अब करना क्या है, अब तो बेसिकली फॉर्मूला लगाना है। चलो मैं यहाँ करके भी दिखा देता हूँ। फॉर्मूला क्या है, C equals to Q over V, ठीक है। वी की वैल्यू मैंने उठाई और सब्सिट्यूट कर दी, one by four pi epsilon naught Q over R, ठीक है। क्यू से क्यू कैंसिल आउट हो गया, one by four pi epsilon naught R, ये ओवर ओवरऑल पूरा का पूरा ऊपर शिफ्ट हो गया। फॉर्मूला क्या बना, C equals to four pi epsilon naught R. यहां इसने जो एक चीज कंक्लूड करके दी वो क्या थी, वो एक चीज ये थी, इससे हमें ये तो पता चल गया कि भैया साइज ऑफ द कंडक्टर के ऊपर capacitance डिपेंड करता है। आर है ना, आर किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, साइज को ही तो कर रहा है। वैसे एक और चीज से पता चलता है, यहाँ पे एप्सिलॉन नॉट भी है। ये क्या बताता है कि मीडियम के ऊपर भी डिपेंड करता है। किसके ऊपर, मीडियम के ऊपर। चलो इसे क्वेश्चन उठाएं, मैं यहीं पे करता हूं वो क्वेश्चन। मान लो मैं बोल दूं मेरी आर जो है वो कितना है, दस किलोमीटर, रेडियस मेरा दस किलोमीटर का है, ठीक है। अब मुझे बताना क्या है कि उसकी capacitance कितनी होगी। तो सोचिए मैंने कितना बड़ा अपना जो कंडक्टर है वो यूज़ किया है, मतलब मेरे कंडक्टर का साइज बहुत लार्ज है। अब ज़रा वैल्यू कैलकुलेट करें तो वैल्यू कैसे निकलेगी, C equals to four pi epsilon naught R. अब बच्चों आपके पास दो चीज़ें हैं, या तो आप फोर पाई एप्सिलॉन नॉट को अलग अलग करो, four into three point one four into eight point eight five into ten की पावर माइनस ट्वेल्व, या फिर अगर आप लोगों को याद हो तो one by four pi epsilon naught की वैल्यू क्या होती है, नाइन इंटू टेन की पावर नाइन। तो जस्ट इसका अपोजिट कर दो, one by nine into ten की power nine, four pi epsilon naught की वैल्यू, ठीक है। और आर कितना दे रखा है, दस किलोमीटर, मीटर में चेंज करना है तो टेन इंटू टेन की पावर थ्री। सब्सिट्यूट करें, सॉल्व करें इसे, टोटल टेन की पावर फोर है, आएगा कितना, one by nine into ten की पावर फाइव, आपका इतनी वैल्यू आ गई। अगर मैं इसे ऊपर भी ले जाऊं, मान लीजिए मैं ऊपर एक टेन लगा देता हूं, इसे टेन की पावर सिक्स बना देता हूं, तभी भी ये one point one into ten की पावर माइनस सिक्स आएगा। इतना बड़ा कंडक्टर है लेकिन कितनी कम वैल्यू आ रही है।
अगर इस वैल्यू को मैं लिखूं तो कितना लिखूंगा, सी इक्वल टू कितना है, 1.1 माइक्रोफैराडे ना, इतना ही तो आया बस, बहुत छोटी वैल्यू है। इतना बड़ा कंडक्टर होते हुए भी इतना कम वैल्यू, ठीक है। चलो एक और एग्जांपल लेते हैं, वो एग्जांपल लेते हैं हम अर्थ का। अर्थ भी एक कंडक्टर है, ठीक है, बहुत सारा चार्ज स्टोर करके रखती है। जरा देखते हैं कि अर्थ का Capacitance कितना है, ठीक है। चलिए, हाँ तो बच्चों यहाँ मैंने अर्थ के लिए किया है। अर्थ का आप लोगों को पता है रेडियस होता है चौंसठ सौ kilometre, six point four into ten की पावर सिक्स मीटर। कैलकुलेशन बिल्कुल पिछले वाले के जैसी है, फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, उसकी जगह मैंने वन बाई टेन की पावर नाइन पुट कर दिया और R six point four into ten की पावर सिक्स। इसको मैंने सब्सटीट्यूट किया तो मेरा ओवरऑल जो Capacitance का वैल्यू आया वो कितना आया, सेवन हंड्रेड इलेवन माइक्रोफैराडे। बिकॉज मैंने ये क्वेश्चन पहले कर दिया इसलिए इसको मैं दोबारा सॉल्व करके नहीं दिखा रहा, बट इससे निकलने वाले कंक्लूजन्स के ऊपर जरा नजर डालते हैं। कंक्लूजन वही निकला कि भैया इतना बड़ा जो कंडक्टर है जो नॉर्मली इम्पॉसिबल है इसको ऐसे यूज करना, ठीक है, उसकी इतनी कम वैल्यू है चौंसठ सौ किलोमीटर रेडियस होते हुए। तो प्रैक्टिकल लाइफ में हम जब भी कभी Capacitance का यूज कर रहे होंगे तो जो capacitor होगा उसका साइज तो बहुत छोटा होगा, सेंटीमीटर्स में होगा जस्ट, तो उसके अंदर स्टोर होने वाला जो उसका Capacitance होगा, बिकॉज उसका साइज बहुत कम है तो Capacitance की वैल्यू भी बहुत कम आएगी, और वो वैल्यू हमेशा किस में रहेगी, या तो नैनो फेराडे या तो पिको फेराडे या फिर समटाइम्स माइक्रो फेराडे के अंदर आपको क्वेश्चंस आपके दिख रहे होंगे, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, न्यूमेरिकल करते समय हमेशा ध्यान रखिएगा इस चीज़ का कि फेराडे एक बहुत बड़ी यूनिट है, आपके क्वेश्चंस में आपको ज़्यादातर ये सब चीज़ें दिखेंगी, ठीक है। अच्छा, अगली चीज़ आती है टाइप्स ऑफ capacitor, ठीक है बेटा। नॉर्मली तीन टाइप ऑफ capacitor आप लोगों को मिलने वाले हैं, parallel plate capacitor, spherical capacitor और यहाँ पे सिलेंड्रिकल capacitor, ठीक है। आपके बोर्ड एग्जाम में केवल parallel plate capacitor आने वाला है, आपको ओवरऑल स्टडी भी इसी की करनी है अभी। इन दो की जो डेरिवेशंस होगी इनके फॉर्मूले वगैरह के लिए वो मैं कभी फ्यूचर में अपनी रैंक बूस्टर सीरीज के अंदर इंक्लूड करूंगा। प्रैक्टिकली अगर किसी का देखने का मन हो रहा है ये दोनों capacitor, तो भैया जो सिलेंड्रिकल capacitor होता है वो तो आप लोग को अपने फैन वगैरह में भी दिख जाएगा, या फिर सबसे अच्छा है भाई कभी एक चार्जर तोड़ के देख लेना, किसी के घर में खराब चार्जर हो उसे तोड़ देना, आपको उसके अंदर सिलेंड्रिकल capacitor भी दिखेगा और स्फेरिकल capacitor भी देखने को मिल जाएगा। उनके ऊपर मार्किंग हुई रहती है सभी के ऊपर, ठीक है, तो आपको पहचानने में भी दिक्कत नहीं होगी, सी वन सी टू करके मार्क करा जाता है, ठीक है। चलो, तो हमें किसकी स्टडी करनी है, parallel plate capacitor की। अब हम इसके बारे में स्टडी करने जा रहे हैं, इसकी Capacitance को फाइंड करेंगे, इसकी energy को फाइंड करेंगे, इसकी energy density को फाइंड करेंगे और फिर इसके ऊपर बेस कुछ न्यूमेरिकल्स को भी देखेंगे। चलो बच्चों स्टार्ट करें अपना नेक्स्ट टॉपिक। तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है parallel plate capacitor.
अब यार सच्ची बताऊँ तो ये टॉपिक बहुत आसान है, ठीक है, इसके डेरिवेशन भी बहुत आसान है, इससे जो क्वेश्चन आते हैं पेपर में वो भी बहुत आसान है। तो उसको छोड़ो, पहले एक नई चीज़ सीखते हैं। चलो इसके प्रिंसिपल को स्टडी करते हैं, the principle of parallel plate capacitor, ठीक है, the principle of parallel plate capacitor. अब पेपर में नहीं आने वाला पूछने के लिए कि इसका प्रिंसिपल क्या होता है, इसका, इसलिए मैंने राइटिंग वर्क नहीं रखा, ठीक है। हाँ, लेकिन समझने के लिए बड़ा मज़ेदार है, तो सब लोग बड़ा ध्यान से समझना, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, पाँच मिनट में समझ जाओगे सब। C equals to Q over V हमारा फॉर्मूला है, ठीक है। हमारा, हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हमारा Capacitance बहुत ज़्यादा हाई हो, है ना, बहुत ज़्यादा हाई Capacitance चाहते हैं। Capacitance कब हाई होगा, इसका मतलब क्या है Capacitance हाई होने का? इसका मतलब हम स्टोर करना चाहते हैं, store more and more amount of charge, हम ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट चार्ज का स्टोर करना चाहते हैं। अभी हम करते कैसे हैं जरा समझो। मान लो मेरे पास एक प्लेट है, ठीक है, मैं इसको बैटरी से कनेक्ट करता हूँ, ठीक है। उस बैटरी ने क्या किया, पॉजिटिव नेगेटिव होता है ना, इस प्लेट को जितना हो सकता था उतना पॉजिटिव चार्ज दे दिया। मतलब भैया जो इसकी हद थी वहाँ तक ले गया वो, कि अगर इस प्लेट के ऊपर टोटल बीस कुलम चार्ज आ सकता था, लेट कर रहा हूँ वैल्यू के साथ पकड़ के मत बैठना, नहीं भैया बीस कुलम कैसे आ गया, ठीक है। तो बीस कुलम अगर इस पर आ सकता था तो उसने बोला ले बेटा तो पूरा का पूरा बीस कुलम ले ले, ठीक है। चलो भैया बीस कुलम ले आए हम। अब हुआ क्या, हम एक दूसरी प्लेट को लेके आ गए इसके पास। ये तो प्लेट ए थी जिसको मैंने चार्ज दिया, मैं एक दूसरी प्लेट को लेके आ गया इसके पास, ये मेरी दूसरी प्लेट है, ठीक है। अब हुआ इंडक्शन, इंडक्शन पता है ना, ये प्लस है तो इसके इस वाले साइड पे माइनस चार्ज डेवलप होने लगा और इस वाले साइड पे प्लस चार्ज डेवलप होने लगा। तो हुआ क्या, अब भैया क्योंकि ये माइनस वाला पोर्शन इसके ज़्यादा पास है, इसके ज़्यादा पास है, तो इसने इसके नेट पोटेंशियल को गिरा दिया। मतलब अब अगर मैं नेट चार्ज देखूं तो ये तो कैंसिल आउट हो रहा है ना थोड़ा थोड़ा, तो इसने क्या किया, थोड़ी सी और कैपेसिटी बढ़ा दी चार्ज को देने की। चलो अभी नहीं समझ आया ना, अभी नेक्स्ट वाले पार्ट में पूरा समझ आ जाएगा, ठीक है। अभी के लिए मान लो कि भैया देखो ये 20 कूलम एक लिमिट है। मैं दो तरीके से समझाऊँगा आप लोगों को, जिससे समझ आए वो सही है। ये 20 कूलम एक लिमिट थी, ठीक है। ओवरऑल सिस्टम के अंदर इतना चार्ज होना चाहिए था, ठीक है। तो भैया वो मैंने दे दिया था, लेकिन जैसे ही यहाँ पे माइनस चार्ज डेवलप हुआ, इसने इसके नेट चार्ज को थोड़ा सा डाउन कर दिया। अब बोलोगे भैया कैसे डाउन कर दिया, प्लस भी तो साथ है। हाँ यार प्लस भी साथ है, मानता हूँ मैं, लेकिन पास कौन है ज़्यादा, माइनस वाला ना, तो ज़्यादा इफेक्ट इसका होगा, माइनस वाले का। तो अब हम थोड़ा सा और चार्ज इसको सप्लाई कर सकते थे, क्यों? क्योंकि इसका पोटेंशियल लो हो चुका था। हद तो तब हो गई जब मैंने क्या सोचा कि यार इस प्लस को पूरा का पूरा ही हटा देते हैं, तो ये पूरा का पूरा माइनस चार्ज जो है नेट चार्ज को बहुत ज़्यादा डाउन कर देगा। नेक्स्ट स्टेप में मैंने कुछ ऐसे ही किया, इस प्लेट के ऊपर मेरा प्लस चार्ज था, इस प्लेट के ऊपर मेरा इस साइड माइनस चार्ज था, लेकिन अब उस साइड प्लस चार्ज नहीं है, गायब हो गया। कैसे गायब हो गया? मैंने उसको अर्थिंग दे दी, अर्थिंग प्रोवाइड कर दी, जिससे सारा का सारा प्लस चार्ज बाहर चला गया। अब क्या इस सिस्टम का नेट चार्ज बढ़ा या कम हो गया? कम हो गया ना पक्का। तो भैया सिस्टम की मैक्सिमम कैपेसिटी कितनी थी, ठीक है, जो उसका मैक्सिमम इलेक्ट्रिफिकेशन की पोटेंशियल। अच्छा हाँ, मैंने आप लोगों को अपनी एक वीडियो में बताया था, उसी से दोबारा लिंक करता हूँ। पोटेंशियल का बेसिक मतलब क्या है? इसका मतलब है टेंडेंसी टू इलेक्ट्रिफिकेशन, कि आप किस बॉडी को कितना ज़्यादा चार्ज कर सकते हो, ठीक है। तो अगर मैंने 20 कूलम की टेंडेंसी सेट की थी तो अब तो टोटल 20 नहीं है, इस प्लेट के ऊपर 20 है वैसे, लेकिन नेट चार्ज 20 नहीं है, नेट चार्ज इस वाली प्लेट ने कम कर दिया। समझ आ गया? तो अब हम क्या कर सकते हैं, हम थोड़ा और चार्ज सप्लाई कर सकते हैं। मतलब मान लो मेरे, अब क्योंकि ये तो सारे न्यूट्रलाइज हो गए, तो मेरे पास इतने ही और चार्ज देने की इसके ऊपर फ्रीडम है, तो ओवरऑल चार्ज तो बढ़ गया ना इस प्लेट पे। अब मैं उसे हटा देता हूं, अब ये सारा का सारा चार्ज इस पे स्टोर हो चुका है इसी प्लेट के ऊपर। क्लियर? समझ आया सबको अच्छे से? तो इसका प्रिंसिपल बेसिकली था क्या? इतनी देर से जो मैंने कहानी सुनाई वो थी क्या, ज़रा अब उसको समझते हैं, समराइज करते हैं। बच्चों समरी ये थी कि अगर आपको किसी भी प्लेट के ऊपर मैक्सिमम अमाउंट ऑफ चार्ज को स्टोर करना है, क्या चाहते हो आप कि मेरी capacitance हाई से हाई हो, उसके लिए आप मैक्सिमम अमाउंट ऑफ चार्ज को स्टोर करोगे। ऐसा करने का सिर्फ एक ही तरीका है कि आप किसी भी प्लेट को जिसको आपको चार्ज करना है उसके पास एक दूसरी प्लेट लेके आओ जो कि अर्थ से कनेक्टेड हो, मतलब जिसको अर्थिंग प्रोवाइड हो। इन दैट कंडीशन आप उस प्लेट के ऊपर मैक्सिमम अमाउंट ऑफ चार्ज को स्टोर कर पाओगे। कब स्टोर कर पाओगे? जब उसके पास एक दूसरी प्लेट हो जिसे अर्थिंग प्रोवाइडेड हो। आई होप आप लोगों को क्लियर हुआ। अगर ये चीज़ क्लियर हुई जो कि प्रिंसिपल था आपका, तो मैं अब आगे चलता हूँ इसकी डेरिवेशन की तरफ। डेरिवेशन तो बहुत आसान है इसकी, ठीक है, उसके ऊपर तो आपको मेहनत करने की ज़रूरत ही नहीं, बस आपको ये प्रिंसिपल मुझे थोड़ा बहुत समझाना था, शायद मैं समझा पाया हूँ। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ बच्चों, तो parallel plate capacitor देखो, दो प्लेट बनी हुई हैं। वैसे ये नॉर्मली प्लेट्स ऐसी होती हैं, ठीक है ना, ऐसे एक दो, ठीक है। ये मेरे पास दो प्लेट हैं, इनके बीच का डिस्टेंस कितना है, दोनों प्लेट्स के बीच का डिस्टेंस डी है। इन प्लेट्स का एरिया क्या है, ए, ठीक है। ये थ्री डी व्यू, ये टू डी व्यू, ठीक है, देख लो सही से, three D two D, okay. इनके ऊपर चार्ज डेंसिटी कितनी रखी, एक पे प्लस सिग्मा, दूसरे पे माइनस सिग्मा, ओके। अब भैया ये वाला क्वेश्चन याद है, इलेक्ट्रिक फील्ड में किया था कि अगर दो प्लेटें रखी हैं, तीन रीजन बनेंगे, बताओ क्या होगी इलेक्ट्रिक फील्ड। तो आउटसाइड वाले रीजन पे आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी आती है, जीरो आती है, जब उन दोनों प्लेट्स के ऊपर अपोजिट चार्ज हो तो। और इनसाइड रीजन के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगी वो कितनी आएगी, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। बना के देख लो यार, ये प्लस है, ये माइनस है, तो प्लस से माइनस कोई ना कोई इलेक्ट्रिक फील्ड बन रही होगी, उसी इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कितनी है, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। हो गया ये। अब डेरिवेशन करें, देखो डेरिवेशन करने के लिए मैं आप लोगों को बहुत ही सिंपल तरीका बताता हूँ। डेरिवेशन एक्चुअली कुछ है नहीं। Q equals to C V का फॉर्मूला याद है, C equals to Q over V रखो। चार्ज क्या होता है, चार्ज डेंसिटी इंटू एरिया। भैया अभी सरफेस की बात हो रही है तो surface charge density into area, ये मिल गया। V क्या होता है, V equals to E D, formula potential equals to electric field into distance, ये भी मिल गया। E की जगह वैल्यू पुट कर दो sigma upon epsilon naught D, electric field की वैल्यू निकाली थी, ठीक है। तो ये हो गई मेरी फर्स्ट इक्वेशन, ये हो गई मेरी सेकंड, दोनों को सब्स्टिट्यूट करो, आपका आंसर आपको मिल जाएगा। सिग्मा ए अपॉन में sigma D over epsilon naught, F sigma से सिग्मा कटा, सी की वैल्यू कितनी आ गई, एप्सिलॉन नॉट ए ओवर में डी। कितनी आसान डेरिवेशन थी, देखो बिल्कुल वही चीज़ की है मैंने। मैंने सबसे पहले ई कैलकुलेट करके निकाल लिया, सी का फॉर्मूला लगाया क्यू ओवर वी, क्यू की वैल्यू पुट की सिग्मा ए, वी की वैल्यू पुट की ई डी, और ई की जगह सब्स्टिट्यूट कर दिया सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट को। उसको भी जब सब्स्टिट्यूट करके कैंसिल आउट किया सिग्मा से सिग्मा, तो मेरी capacitance की वैल्यू मिल गई। देखो बच्चों, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है, ये टर्म्स आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहे हैं, जो फाइनल टर्म्स है फॉर्मूले के।
बेटा ये आपको ये समझा रहे हैं कि आपका जो parallel plate capacitor है वो तीन चीज़ों पे डिपेंड करता है। सबसे पहले आपका एप्सिलॉन नॉट, परमिटिविटी, मतलब इनके बीच का मीडियम क्या है। ये दोनों प्लेट्स तो रख दी मैंने, लेकिन इनके बीच में कौन सा मीडियम है। अभी अभी मैंने दिखाया था ना प्रिंसिपल ऑफ द capacitor में कि इस प्लेट की वजह से इसके ऊपर इंडक्शन होता है चार्ज का, ठीक है, इसके ऊपर चार्ज इंड्यूस होगा, ठीक है, अपोजिट चार्ज इंड्यूस हो रहा है ना। तो ऐसे में ये जो चार्ज का इंडक्शन हो रहा है उस समय बीच में इनके मीडियम कौन सा यूज हुआ है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो आपके इंडक्शन को इफेक्ट करेगा। सेकेंड थिंग एरिया, एरिया कितना है प्लेट्स का, है ना, सेकेंड फैक्टर मिल गया। जितना ज़्यादा एरिया होगा उतना ज़्यादा चार्ज स्टोर कर सकता है। उसके बाद डिस्टेंस बिटवीन द प्लेट, भैया जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ता जाएगा, है ना, जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ेगा वैसे वैसे आपका इंडक्शन कम होगा, इंडक्शन कम होगा तो यहाँ पे नेट पोटेंशियल भी कम डाउन होगा, और नेट पोटेंशियल कम डाउन होगा तो आपका जो एबिलिटी है चार्ज स्टोर करने की वो भी तो कम हो जाएगी ना। And what is capacitance? The capacitance is the capacity और the ability to store the charge. तो अगर मेरा डी बढ़ता चला जाता है, एबिलिटी कम होती चली जाती है, तो capacitance भी मेरा कम होता चला जाएगा। समझ आ गया तीनों टर्म्स? अगर ये तीनों चीज़ें समझ आई तो इसके न्यूमेरिकल्स ट्राई करने की कोशिश करेंगे, ठीक है बच्चों। और इसके न्यूमेरिकल्स भी ज़्यादा मुश्किल नहीं होते। चलो बच्चों देख लेते हैं एक क्वेश्चन इसका, ठीक है। भैया यहाँ पे बोला क्या गया है, आपको चार्ज फाइंड करना है, ठीक है, और गिवन क्या है, एरिया, सेपरेशन डिस्टेंस और वोल्टेज। तो यार सब कुछ तो गिवन है। पहले जरा देखो, कोई भी न्यूमेरिकल जब आप बोर्ड्स के एग्जाम में भी कर रहे हो तो हमेशा याद रखना, बोर्ड्स में क्वेश्चन करते समय सबसे पहले आपको गिवन मेंशन करना होता है, फिर टू फाइंड मेंशन करना होता है कि आपको करना क्या क्या, उसके बाद फॉर्मूला जरूर मेंशन करना। इससे आपको बेनिफिट मिलता है, आप तेजी से सोच पाते हो कि किस तरीके से कौन-कौन सी वैल्यू कहाँ पे सब्सटीट्यूट करनी है। तो पहला capacitance का फॉर्मूला है, तो Q equals to C V तो लगाना ही है। दूसरा parallel plate capacitor सेपरेशन की बात हो रही है तो epsilon naught A over D भी लगेगा, ठीक है। जरा ध्यान से देखो अब करना क्या है। पूरा क्वेश्चन सॉल्व करूँ क्या? चलो ठीक है, मैं एक बार उतार देता हूँ, फिर आप लोग पूरा सॉल्व करना है इसे, ठीक है। एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू 8.85, 10 की पावर माइनस ट्वेल्व, एरिया कितना है 25 सेंटीमीटर स्क्वायर, तो भैया 25 तो हो गया। सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर 10 की पावर माइनस टू मीटर के बराबर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, 10 की power minus four metre square, इसका स्क्वायर कर दिया, देख लो एक सेंटीमीटर स्क्वायर किसके बराबर होगा, 10 की power minus four metre square, इसका भी तो स्क्वायर होगा ना। चलो तो वो चीज़ मैंने पुट कर दी। नीचे डिस्टेंस कितना है 2 मिलीमीटर, मतलब टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री मीटर। यहाँ से आप capacitance की वैल्यू निकाल लोगे सी, और जैसी ये वैल्यू निकली फिर करना क्या है, क्यू की वैल्यू फाइंड कर लेना।
क्यू इक्वल्स टू क्या होता है? Sorry, Q equals to C V. C आपने फाइंड कर लिया, वी की वैल्यू 12 वोल्ट है, मल्टीप्लाई करोगे आंसर आ गया। मजेदार चीज तो इसके सेकंड पार्ट में है, जो मैंने आप लोगों को प्रिंसिपल समझाया पूरा का पूरा वही प्रिंसिपल देखो इन्होंने यहाँ अपने सेकंड पार्ट में क्वेश्चन के बोल दिया कि भैया आपके पास प्लेट है, ठीक है, और ये जो दूसरी प्लेट है ये प्लेट ए है जो कि बैटरी से कनेक्टेड है, ठीक है, ये बैटरी का साइन है, प्लस माइनस प्लस माइनस, ठीक है, बैटरी होती है ना बड़ा छोटा, और ये दूसरी है जो कि जिसको अर्थिंग प्रोवाइडेड है, जिसके ऊपर चार्ज इंड्यूस होगा, ठीक है, और यही वो प्लेट होगी जो इसका पोटेंशियल डाउन करेगी और इसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा चार्ज स्टोर करने में मदद करेगी, ठीक है। इनके बीच का डिस्टेंस टी है। तो अभी अभी मैंने आप लोगों को बताया था कौन कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं। अगर मैं इसका सेपरेशन कम कर दूं, मतलब इस प्लेट को पास ले आऊं थोड़ा सा, तो जितना ये प्लेट पास आती जाएगी उतना इस वाली पोटे-, इस वाली प्लेट के ऊपर पोटेंशियल डाउन होता चला जाएगा, ठीक है, नेट चार्ज वो इसका डाउन करता चला जाएगा और उतना ही ये और ज़्यादा चार्ज इस पे सप्लाई कर सकेगा। क्लियर हुई इतनी बात? अब करना क्या है बच्चों, कुछ नहीं करना। जो यहाँ पे आपको सेपरेशन की वैल्यू 2 मिलीमीटर है ना, इसमें से 1 को माइनस करोगे तो 1 मिलीमीटर आ जाएगा। वैल्यू को सब्स्टिट्यूट कर देना यहाँ पे और फिर आंसर निकाल लेना, आपको पता चल जाएगा। अगर आपको यहाँ पे डिफरेंस निकालने को बोलता तो ये था मेरा क्यू, दूसरे से निकालते तो क्यू टू निकलता और फिर क्यू टू माइनस क्यू कर देते तो आपको दोनों के बीच का डिफरेंस निकल जाता, ठीक है। क्यू टू माइनस यहाँ पे क्यू, यहाँ से निकला क्यू, यहाँ पे निकला, जब आप यहाँ पे वैल्यू सब्स्टिट्यूट करोगे यार, तो बच्चों करना कुछ नहीं है इस क्वेश्चन में। ये जो 1 मिलीमीटर आपको दिया गया है, क्या बोला गया कि plate separation is decrease by 1 millimetre, ठीक है, मतलब जो पहले 2 मिलीमीटर था अब वो कम हो गया है बाय 1 मिलीमीटर। तो कुछ नहीं, जो नई डी की वैल्यू होगी वो कितनी हो जाएगी, 2 माइनस वन, वन मिलीमीटर, यही तो होगा ना। इसी वैल्यू को यहाँ सब्स्टिट्यूट कर देना, आपको नए सी की वैल्यू मिल जाएगी, उससे आपको न्यू चार्ज फाइंड हो जाएगा सेम फॉर्मूले से। नए चार्ज को अगर मैं क्यू डैश से शो करूं तो ये चीज़ भी फाइंड हो जाएगी, बिल्कुल सेम टू सेम प्रोसीजर, प्रोसीजर है। अरे यार मतलब दो अलग-अलग क्वेश्चन है, एक बार आपको 2 मिलीमीटर ले लेना है सेपरेशन, एक बार 1 मिलीमीटर से कम करके ले लेना है, बात खत्म हुई, उतना ही आपका। अच्छा एक चीज़ मिस हो गई, क्वेश्चन के अंदर बोला गया है कितना एक्स्ट्रा चार्ज होगा।
एक्स्ट्रा चार्ज मतलब ये न्यू क्यू में से ये ओल्ड वाले को माइनस करना पड़ेगा, ठीक है, मतलब Q dash minus Q, Q dash minus Q, तब आपको पता चलेगा कि आपको एक्स्ट्रा चार्ज कितना मिला हुआ है। आई होप आप लोगों इस क्वेश्चन को पूरा कर लेंगे, ठीक है। मैं आप लोगों को इसका आंसर बता देता हूँ। वैसे ये जो पहला वाला क्यू है इसकी वैल्यू आपकी निकलेगी one point three five into ten की पावर माइनस टेन कूलम, ओके। उसके बाद जो इनका डिफरेंस निकलेगा, जो इनका डिफरेंस निकलेगा वो भी सेम टू सेम कितना निकलेगा, वो आपका निकलेगा one point three five into ten की power minus ten coulomb, same to same, ठीक है। क्यू डैश की वैल्यू आपकी ज़्यादा होने वाली है, क्यू ज़्यादा होने वाली है, जितना प्लेट पास आएगी उतना आपका ज़्यादा चार्ज स्टोर होगा, इसलिए तो देखो मैंने बिना देखे कर दिया कि क्यू डैश में से ही क्यू माइनस होगा, ठीक है। चलो तो आप लोग अब इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना, हम लोग नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर बढ़ते हैं। चलो बच्चों, अब हम लोगों ने एक parallel plate capacitor के लिए उसकी capacitance तो फाइंड कर ली। अब एक जनरल फॉर्मूला निकालते हैं for the energy stored in it, ठीक है, कि capacitor के अंदर जो energy स्टोर होती है उसके लिए क्या फॉर्मूला होना चाहिए। अब देखो यहाँ पे मैंने एक कहानी लिखी तो है, लेकिन इस कहानी से अच्छा मैं तुम लोगों को खुद ही समझाता हूँ ये फिनोमिना, ठीक है। तो चलो समझते हैं इस चीज़। भाई देखो बेसिकली है क्या, अब यार एक्चुअली में तो तुम उसे ऐसे ही किसी सिस्टम में कनेक्ट करोगे ना capacitor को। मान लो मैंने ये capacitor बना दिया, ठीक है, ज़्यादा बड़ा बन गया, ये मेरा capacitor है, ठीक है, और ये मेरी बैटरी है, ठीक है। अब मैंने क्या किया, धीरे धीरे इसे चार्ज देना शुरू किया, प्लस माइनस, तो इस वाले पॉइंट के ऊपर कैसा प्लस चार्ज डेवलप होना शुरू हो जाएगा, प्लस क्यू चार्ज डेवलप हो गया, एंड बाय इंडक्शन इसके ऊपर कैसा चार्ज डेवलप होगा, माइनस क्यू का। देख सकते हो यहाँ पे मैंने नीचे वही चीज़ दिखाने की कोशिश की है, प्लस क्यू और माइनस क्यू, ठीक है। अब यार यहाँ पे प्लस चार्ज आ चुका है, यहाँ पे माइनस चार्ज आ चुका है, जितनी कैपेसिटी थी उतना स्टार्टिंग में स्टोर हो गया। लेकिन क्या ये बैटरी अपना काम रोक देने वाली है? नहीं रोकने वाली ना। वो क्या करेगी, वो और चार्ज भेजेगी। मान लो इसने और चार्ज सप्लाई किया, कितना, डी क्यू चार्ज। लेकिन ये डी क्यू चार्ज का देख, अब देखो यहाँ पे एक चीज़ अटकती है, ये जो डी क्यू चार्ज आपने एक्स्ट्रा सप्लाई किया, एक्स्ट्रा डी क्यू चार्ज हो गया, ये भी पॉजिटिव है नेचर में, और ये प्लेट के ऊपर जो चार्ज है ये भी पॉजिटिव है नेचर में, तो इनके बीच क्या होगा, रिपल्शन होगा। लेकिन भैया बैटरी तो क्या करेगी, वर्क करेगी। अब ये बैटरी तो वर्क करेगी, उसे तो ये चार्ज इस capacitor के अंदर स्टोर करना है, तो ये बैटरी क्या होती है, वर्क करती है। कितना वर्क करती है, जितना उसे चार्ज स्टोर करना है। कितना चार्ज स्टोर करना है, डी क्यू चार्ज। चलो देखते हैं, तो भाई हम यही वर्क फाइंड आउट करने वाले हैं। क्यों? क्योंकि यही जो वर्क होगा यही तो energy की फॉर्म में उस capacitor के अंदर स्टोर होने वाला है ना। तो अगर हमने इस वर्क को फाइंड आउट कर लिया तो हम energy भी फाइंड आउट कर लेंगे। ठीक है, चलो देखते हैं वर्क कैसे निकलेगा। वर्क का फॉर्मूला क्या होता है? पोटेंशियल डिफरेंस इनटू में चार्ज। बैटरी का पोटेंशियल कितना है और उसने कितने चार्ज को स्टोर करने के लिए वर्क किया। ओके, अच्छा वी का एक और फॉर्मूला भी होता है, Q ओवर C लिख सकता हूँ ना, तो V की जगह लिख देता हूँ मैं Q over C। For a small amount of charge small amount of work will be done. ठीक है, इंटीग्रेशन ऑन बोथ साइड्स। ठीक है, तो इस साइड तो इंटीग्रेशन हुआ तो W बन गया, दूसरी side one by C common है, अंदर Q D Q। ठीक है, अब ये बिल्कुल x dx के इंटीग्रेशन जैसा है। ठीक है, x का इंटीग्रेशन क्या होगा, पावर में एक ऐड और जो नंबर ऊपर है वही नीचे आ जाएगा। ठीक है, मतलब एक्स स्क्वायर प्लस अपॉन में टू। ऐसे यहाँ पे हुआ, W की वैल्यू क्या निकली, वन बाय सी। ठीक है, और ये क्या हुआ, Q square by two. Lower value और हायर वैल्यू क्या होगी, zero charge to total Q charge, यही होगा ना। सब्सटीट्यूट कर दो तो W की वैल्यू क्या निकल के आ गई, हाफ क्यू स्क्वायर बटे में सी। पहला फॉर्मूला निकल गया, पहला फॉर्मूला निकल गया, मतलब क्या, अरे भाई सब्सटीट्यूट भी तो कर सकते हो। मानो मैं Q की जगह लिख दूं, क्या लिख दूं Q की जगह, Q equals to C V, और तब इस फॉर्मूले को यूज करूं तो क्या हो जाएगा, C स्क्वायर वी स्क्वायर, एक C से C कटेगा तो W का मुझे दूसरा फॉर्मूला मिल जाएगा one by two C V square. ठीक है, तीसरा फॉर्मूला भी देख लो। तीसरा फॉर्मूला क्या होगा, इस सी वी स्क्वायर को अगर मैं ऐसे लिख दूं one by two C V into में वी डब्ल्यू, तो सी वी किसके बराबर होता है, क्यू के बराबर होता है। तो ये तीसरा फॉर्मूला मिल गया one by two Q V. अब ये डिफरेंट डिफरेंट कंडीशन में ये तीनों फॉर्मूले आपके यूज किए जाते हैं। समझ आ गया ओवरऑल फिनोमिना वर्क का, ठीक है, कि वर्क कैलकुलेट करके कैसे हमें energy मिली। ठीक है, बैटरी थी, बैटरी ने चार्ज स्टोर करने के लिए वर्क किया, वही वर्क हम लोगों ने कैलकुलेट किया। वर्क क्यों करना पड़ा, क्यों? क्योंकि जैसे जैसे इस capacitor के अंदर ये जो कंडक्टिंग प्लेट है इसके अंदर जैसे जैसे चार्ज स्टोर होता जा रहा था वो रिपल्शन कर रहा था आने वाले चार्ज के ऊपर, और उसी रिपल्शन के अगेंस्ट हमें वर्क करना पड़ा। ठीक है, चलो भैया समझ आ गया, तो अब तो देखना है बस, देख लो बिल्कुल वही फिनोमिना मैंने यहाँ पे किया है। ठीक है, यहाँ मैंने नीचे प्लेट्स बना के दिखाई हैं आप लोगों को, ठीक है, और यहाँ पे ये कैलकुलेशन की है, D W equals to V delta Q, दोनों साइड इंटीग्रेशन किया, वन बाई सी बाहर आ गया, इंटीग्रेट करके one by C Q square upon में टू, Lower value higher value integrate कर दिया, मेरे पास आंसर आ गया। अब ये जो मैंने वर्क डन किया है यही इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी के तौर पे स्टोर हो गया, ठीक है। और उसके ये रहे वो तीनों फॉर्मूले जो आप डिफरेंट डिफरेंट कंडीशंस के अंदर यूज करते हुए देखेंगे। इंपॉर्टेंट थिंग क्या है बेटा, इसके ऊपर न्यूमेरिकल बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट आते हैं। वो न्यूमेरिकल्स मैंने बेसिकली अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर कर रखा है, जिसके अंदर पहले मैं आप लोगों को कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर्स के बारे में पढ़ाऊंगा और इसके रेस्ट ऑफ द न्यूमेरिकल्स आप लोगों को जो है वो मार्क बूस्टर सीरीज के अंदर मिल जाएंगे, ठीक है। अभी के लिए हम अपना नेक्स्ट टॉपिक शुरू करते हैं और हमारा नेक्स्ट टॉपिक कौन सा है, अब हम बात करेंगे energy density की। एनर्जी हो गया, चलो अब energy density की तरफ चलते हैं। बेटा energy density बहुत आसान है, ठीक है, इसे कैलकुलेट करना is the easiest thing you can say, ठीक है। चलो करके दिखाऊं, ये भी मैं पहले करके दिखाता हूँ फिर हम लोग देखेंगे। करना कुछ नहीं, आप कोई भी तीनों में से कोई भी फॉर्म ले, इससे पहले वाले जो तीन देखे ना उनमें से कोई सा भी चुन लो। चलो जैसे मैं अपनी तरफ से अभी चुनता हूँ, ये वाला चुन लेते हैं। पोटेंशियल एनर्जी को मैंने यू से दिखाया, जो वहाँ वर्क डन था ना वो यू के बराबर था। मैं इसके लिए ये वाला फॉर्मूला लेके चल रहा हूँ। आप तीनों में से कोई सा भी यूज़ करोगे आपके आंसर आएंगे, ठीक है। बस क्या चीज़ें याद रखनी है, ये मैं साइड में लिख दे रहा हूँ, ये सारी चीज़ें। क्यू चार्ज है, charge equal to surface charge density into area, ये वैल्यू याद रखना अगर आप क्यू के लिए कर रहे हो। जब आप वी के लिए कर रहे होगे तो याद रखना V equal to E D होता है, ठीक है। और अगर आप C यूज़ करके कर रहे होगे तो आप याद रखना C equal to क्या होता है, epsilon naught A over D होता है। अगर इतनी बातें आपने याद रखी तो आपका क्वेश्चन ईजिली हो जाएगा। चलो मैं करना शुरू करूं, ठीक है। अच्छा, इसके साथ एक और चीज़ याद रखना, सिग्मा का भी एक फॉर्मूला होता है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। सिग्मा टर्म यूज नहीं होगा, सिग्मा की जगह क्या होगा, E equals to sigma upon epsilon naught होता है ना। आपका जब दो इलेक्ट पैरेलल प्लेट्स होती हैं तो यही फॉर्मूला निकल के आता है ना। तो सिग्मा की जगह मैं क्या यूज करूंगा, एप्सिलॉन नॉट इंटू में ई और फिर ए। क्लियर? तीनों में से कोई सा भी फॉर्मूला चुनो, आपका आंसर पक्का आएगा, सेम आएगा, ठीक है। तो अभी तो मैंने कौन सा चुना है, one by two Q V, ठीक है। वन बाई टू क्यू की जगह क्या पुट करूंगा, सिग्मा ए पहले, ठीक है, और फिर वी की जगह क्या पुट करूंगा, E D. One by two sigma की जगह मैं लिख सकता हूं सिग्मा ए, ठीक है, सिग्मा की जगह ये वैल्यू एप्सिलॉन नॉट ई इंटू में ए इंटू में फिर से ई और फिर डी। ये है मेरा अभी पोटेंशियल एनर्जी का। अब ज़रा ध्यान से देखो क्या फॉर्मूला बना, one by two epsilon naught E का स्क्वायर और A into D, area into distance, volume बन गया ना। तो बस आपका आंसर आ गया। अब energy density को मैं स्मॉल you से शो करूंगा, ठीक है, पोटेंशियल एनर्जी अपॉन में वॉल्यूम, यही तो होता है ना डेंसिटी। और इसकी वैल्यू क्या निकली, one by two epsilon naught E square. ये ए डी जो है वही नीचे वी बनाए जाके, ठीक है, ये आपका एक्सप्रेशन निकल गया।
अब भैया यहाँ पे मैंने एक तरीके से करके दिखाया है, ठीक है, यहाँ मैंने दूसरा वाला लिया है, यहाँ मैंने देखो सी वी स्क्वायर लिया है, half C V square, half का हाफ रहा, सी की जगह मैंने epsilon naught A over D जैसा मैंने बताया था वो पुट किया, वी की जगह मैंने ई डी वैल्यू पुट की, ठीक है। ये मैंने आप लोगों को पहले ही पढ़ा रखा था, वहाँ पे हमने ऐसा पढ़ा था कुछ ना, E equals to D V over D R, ठीक है। तो आर क्या था, डिस्टेंस है ना, वही से ये फॉर्मूला बना है, ठीक है, V equals to E D. वहाँ मैंने बताया था कि इस तरीके की फॉर्म आपको इस फॉर्मूले की दिखेगी। चलो भाई आगे सॉल्व कर लो, इसका स्क्वायर कर दो, एक डी से एक डी कट जाएगा, one by two epsilon naught E square हो गया और ए इंटू डी हो गया, ठीक है। ए इंटू डी वॉल्यूम बन गया, दूसरी साइड डिवाइड में गया तो potential energy per unit volume energy density हो गई, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या बना, one by two epsilon naught E square, ठीक है। इससे हमें क्या पता चला, इससे हमें पता चला कि ये जितनी भी आपकी सोर्स ऑफ energy है ये किसकी वजह से है, इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से है। जो दोनों फील्ड्स के बीच में, प्लेट्स के बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड फॉर्म होती है उसकी वजह से है, ठीक है। तो बेटा अपना आज का लेक्चर मैं यहीं पे फिनिश करता हूँ। आई होप आप लोगों को समझ आया होगा। अब हम अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर्स के बारे में जानेंगे, जिसमें हम इसके सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन को स्टडी करेंगे और उनके बहुत सारे न्यूमेरिकल्स उसी वीडियो के अंदर कवर करने की कोशिश करेंगे। Thank you all of you, have a good day.